जैसा कि थम्मनेल से परचल ही चुका होगा कि आज हम लोग चल्शा करेंगे अमरित पाल सिंग संदू और जर्नल सिंग भिंडरावाले की शुरुआत करते हैं अमरित पाल सिंग संदू इसका जनम हुआ है 17 जनवर उनिस्वत तिरानवे में इसका जनम हुआ है यह एक कटरपंथी और श्यंभू भारती खलिस्थानी या अलगावादी कारी करता है यह पंजाब को भारत से अलग करना चाहता है जिस तरह से भिंडरावाला करना चाहते हैं उसी तरह से इन्होंने वारिस पंजाब डे संगठन का प्रमुख है वारिस पंजाब डे एक संगठन है पंजाब में इसका प्रमुख है पहले ये दुबई में काम करता था सितंबर 2022 में लोटा इस संगठन के जो पिछले नेता है दीप सिध्धु की एक कार दुर्घटना में पैत्रिक गाउं है जल्लुपूर खेरा बाबा भाकला अमरीज सर पंजाब के पास है दुबई से लोटने के बाद दमदमी टकसाल के जो पूरुव जत्यदार है थे जरनैर सिन भिंडरा वाला के पैत्रिक गाउं मूगा के रोड गाउं में अधिकारी उद्गाटन समारो भी आयोजित किया अब खूले तोर पे खलिस्तान का समर्थन खलिस्तान आंदोलन का समर्थन की बाद की लोगों में खालसा सिक में परिवर्थन यह जो संगठन है यह लोगों को जो भी लोग हैं उनको खालसा सिक में परिवर्थन करने की कोशिज करता है अलगावाती आंदोल को इसने अमरित्पाल सिंधु ने खुली रूप से धमकी दिया है कि जो हाल इंद्रा गांधी का 1984 में हुआ था वही हाल अमित्साह का भी ये करेगा ठीक ना तो साथी भींड्रावाला की जितनी भी अस्टाइल है उसका ड्रेसिंग सेंस उसके बोल चाल उसके आसपास जितने बोडिगार्ड्स ठीक ना थाने पर हमला करके अपने लोगों को छोड़ा लेना ये सारे काम ये करता है ठीक ना भींड्रावाला 1984 में आउपरेशन बुलू अस्टार हुआ था उसमें यह मारा गया था भींड्रावाला तो ये अंधुलन इंद्रा गांधी जी ने चलाया इन्होंने जबर्दस्ती ठाने से छूड़ा लेना समझ सकते हैं ठाने पर हमला करके ठाने को अल्टिमेटम देके वहां से छूड़ा लेना ये एक गंभीर अपराद माना जाता है 18 मार्च को पंजाब पुलिस ने वारिस पंजाब डे के खिलाफ करवाई की है 78 लोगों को ग्रपतार किया है और वी तक इंटरनेट सिवा बंद है तो कहिने कहीं भारत सरकार इस तरह के हरकोतों को बिल्कुल बरदास नहीं करेगी इसका भी खंड होई जाएगा चलिए अब आते हैं इसके प्रिष्ट भूमी में चलते हैं कि जनरेल सिंग भिंटरावाला कौन था तो जनरेल सिंग भिंटरावाला यह पूरा नम था इसका जनरेल सिंग बराड इसका जनम हुए था 12 फरवरद उनिससाइटानिस को अब इसकी 6 जून 1984 की ऑपरेशन बुलू अस्टार में गोली मार कर भारती सिना ने गोली मार दी थी ठीक ना धार्मिक एक समू है दमदमिक लकसाल का यह परमुग था जनरेल सिंग भिंटरावाला अननदपूर साही प्रस्ताव का समर्थन किया अब सम पंजाब को स्वायत राज्जी के रूप में स्वीकार करने यानि केंदर सरकार को कर रहा है कि पंजाब को एक स्वायत रूप का दरजा दिया जाए और केंदर को सिर्फ विदेश मामले मुद्रा रक्षा संचार सहित केवल पांच दैतों अपने पास रखने के लिए कहा ग बातें बाद में आगे चल कर खलिस्थानी आंदोलन की सुरुवात मानी जाती है तो इसका जो आतमा है ना ये आननदपूर शाही प्रस्ताव है और यहीं से खलिस्तानी आंदोलन शुरू हुआ था इन्होंने सिक्ष शुद्धिकरन आंदोलन भी चलवाया और समिधान की भारती समिधान की जो अनुछेध 25 है इसकी सक्ट निंदा करता है। जिसमे कहा गया है अनुछेध 25 में कि सिक धर्म बौधधर्म जैन धर्म को हिंदू धर्म का हिंस्टा कहा गया है। तो आप ही बताईए कि जो हमारे गुरु देव रहे हैं, गुरु नानक रहे हैं, क्या वो हिंदू नहीं थे, खत्री जाती से नहीं थे, वो हिंदू थे, तो आप लोग सभी एक हिंदू धर्म का अगर पाठ हैं, ठीक ना, बाद में मालिज चोगवी पंद्रवी सतवदी में एक अलग धर्म के रूप में आगया, बुदिस्ट भी हैं, जैन भी हैं, तो आप हिंदू धर्म का एक हिस सही हैं, तो ये उसे स्विकार करने को तयार नहीं है, अगस्त 1992 में बहिंडरावाला और अकाली धर्न ने एक धर्म यूध मोर्चा की सुबात की, जिसका उदिश से किया थे, अनंद पुर साही प्रस्ताओं में ब्यत्तू देश्यों को पाना था, तो ये तो संभव नहीं है, कि भारत से अलग एक अलग राजियाप बन जाएगा, ये असंभव है, भारत की एकता अखंटा अटूठ है, ये अलिस्थान, खलिस्थान, पाकिस्तान, अंदू लेने के लिए, इस अंदूलोन को पूरी तरह से हथियारों से, पैसेों से, भेंडरवाले को, ठीक न, इन सब आज भी सपोर्ट करता है, आज भी कनाड़ा से पैसे आते हैं, हथियार आते हैं, पाकिस्तान का भी समर्थन होता है, कि खलिस्तानी अंदूलोन को और आगे चाहती है, असली पंजाब तो पाकिस्तान में है, जहां पांच न दिया है, वहीं पे पांच न दिया है, ठीक न, और वहीं 75-35 पंजाब तो वहां है, वहां ऐसा कोई अंदूलोन नहीं होता है, कोई चूचा नहीं होता है, लेकिन इधर होता है, यह चीज़े, अब यहां समर्थक जनरेल सिंग बराड वहिंडरा वालव इसके समर्थक पुरी तरह से उस पर कभजा जमा लिये थे तो उनके समर्थकों से मुख्त कराने के लिए भारतिय सेना द्वारा ऑपरेशन बुलू अस्टार चलाई गई थी जिसमें वहिंडरा वालव को पकड़ के वहीं पर अब थोड़ा सा और पीशे चलते हैं कि आखिर ये समस्या कहां से शुरू भी तो 1970 के दसक में अकाली दल नहीं आननतुर साही प्रस्ताव का इसको चलाया भी था और अकालियों वह यहां पर देखेंगे कि अकाली और निरंकारियों के वीच अमरीश सर में 1978 में जड़ब भ करता है तो उनके जो प्रमुख थे उन पर कई बार हमला भी इन लोगों ने किया है ठीकना पंजाब में भी जाती बात बहुत है बहुत ज्यादा है ठीकना जट सिक हैं फिर 30% एस सी कम्यूटी के हैं तो ये सभी समस्या है तो इंद्रा गांदी जी के यहां एक गल्ती सामन थी हो गया इन्होंने पंजाब केसरी के जो संपातक थे उनकी हत्या की फिर करीब 1985 में जब ऑपरेशन बुलुएस्टार खतम हो गया था तो इयर इंदिया का जो उडान संख्य 182 था उसका अफ़रन किया गया जिसमें एक 329 लोगों की हत्या हो गई थी मौत हो गई थी थी ठीक फिर एक और इन गटना आती है देखिए विचारधारा को मारना है विचारधारा समप्त नहीं होती है विचारधारा को विकास से डिमोक्रेसी से समप्त गया जा सकता है इनकी यह मांग जो अनंतपुर साहिब से जो परस्ताव है वहीं से यह गलत है ठीक न यह में दिलावर सिंग जो एक पुलिस था उसने आत्मघाती हमले में मुख मंत्री जो चंडीगर साची वाल है उसी में आत्मघाती हमले में विस्फोट करके इनकी हत्या कर दी गई है तो अंतता कहना यहीं चाहता हूं कि विचारधारा को विकास से समाप्त किया जा सकता है विक अंग है कभी ऐसा नहीं होता है बिंडरा वाले चले गए अमरित पाल सिंग भी चले जाएंगे जय हिन जय भारत लाग किजिए शेयर किजिए सब्सक्राइब किजिए थैंक्यू